Hi guys, my name is Nitish and you are welcome to CampusX. आज के वीडियो में भी हम लोग अपना Deep Learning प्लेलिस्ट कंटिन्यू करेंगे। इनफैक्ट uh, हमने लास्ट वीडियो में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ना स्टार्ट किया था कि Backpropagation कैसे होता है CNN के केस में, और मैंने आपको लास्ट वीडियो में एक ओवरव्यू दिया था कि Backpropagation कैसे होता है। बट आज का वीडियो उससे भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट होने वाला है, बिकॉज आज के वीडियो में मैं आपको एकदम हाउ लेवल पे बताऊंगा कि पूरा का पूरा Backpropagation काम कैसे कर रहा है। हम लोग तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स देखेंगे। पहला, flatten लेयर में Backpropagation कैसे होता है। सेकेंड, Maxpooling लेयर में Backpropagation कैसे होता है। और सबसे इंपॉर्टेंट थर्ड, convolution लेयर में Backpropagation कैसे होता है। आज का वीडियो देखने के बाद आपको वो पूरा का पूरा मैथमेटिकल अंडरस्टैंडिंग हो जाएगा कि Backpropagation CNN में काम कैसे कर रहा है। ऑल्दो ये आपको खुद से कोड करने की ज़रूरत नहीं है, बट अगर आपके पास ये अंडरस्टैंडिंग है ना तो आप थोड़ा बेटर देख पाते हो, अपने कोड को, थोड़ा बेटर समझ पाते हो। पहले ही आपको मैं बता दूंगा, वीडियो स्टार्ट होने के पहले ही मैं आपको बता रहा हूँ कि थोड़ा डिफिकल्ट है, मैथ्स थोड़ा ज़्यादा है, हो सकता है आपको मल्टीपल टाइम्स ये वीडियो देखना पड़े। साथ ही साथ I would रिकमेंड कि एक कॉपी पेन लेके बैठना, जो भी मैं वीडियो में लिख रहा हूँ कोशिश करना साथ ही साथ उसको लिखने का, ज़्यादा अच्छे से समझ पाओगे। ठीक है, तो चलो अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो वीडियो स्टार्ट करने के पहले मैं आपको फिर से एक बार रिमाइंड करना चाहूँगा कि अगर आपने लास्ट पार्ट नहीं देखा है Backpropagation in CNN का, तो प्लीज़ वो वीडियो देखना, बिकॉज उससे आपका अंडरस्टैंडिंग थोड़ा और डेवलप होगा। उस वीडियो के ही कुछ पार्ट्स हम लोग आज के वीडियो में फिर से यूज़ करेंगे। ठीक है, तो इफ़ यू रिमेंबर हमने एक बहुत basic CNN architecture use किया था, इस वीडियो में हम उसको रीयूज़ करेंगे। सो uh, मान लो हमारे पास एक, एक इमेज है जिसको हम एक फ़िल्टर के थ्रू कॉन्वॉल्व करा रहे हैं, और वो फ़िल्टर मान लो ये इमेज है फाइव क्रॉस फाइव और, और रादर सिक्स क्रॉस सिक्स ले लेते हैं, और ये थ्री क्रॉस थ्री का फ़िल्टर है और इसका एक खुद का बायस है। ठीक है, कॉन्वॉल्व कराने से हमें एक फीचर मैप मिल रहा है जिसका साइज़ होगा फोर क्रॉस फोर। उसके ऊपर हम रेल्यू ऑपरेशन लगा रहे हैं non activation, non linearity add करने के लिए, जिससे हमारे को फिर से ये फीचर मैप मिल रहा है। इस फीचर मैप के ऊपर हम लोग max pooling ऑपरेशन लगा रहे हैं, जिससे हमें रिड्यूस्ड फीचर मैप मिल रहा है, जिसको हम flatten कर रहे हैं। flatten करने से हमें एक वन डी टेंसर मिल रहा है, जिसको हम एक सिंगल आउटपुट लेयर में भेज रहे हैं, जिसका सिग्मॉइड है एक्टिवेशन फंक्शन। इससे हमें हमारा वाई हैट मिल रहा है और इस वाई हैट से हम loss कैलकुलेट कर रहे हैं। ठीक है, तो ये सिंपल आर्किटेक्चर मैंने लास्ट वीडियो में यूज़ किया था। ठीक है, इसमें एक convolution plus one pooling layer है, और फिर फुली कनेक्टेड लेयर के नाम पे there is only one output layer, ठीक है। फिर मैंने इसका एक सिंप्लीफाइड डायग्राम बनाया था कि अगर मान लो x आपका इमेज है और आप क्या कर रहे हो, आपका जो फिल्टर है उसके सारे वेट्स को आप w1 बुला रहे हो और आपके पास जो बायस है उसको आप b1 बुला रहे हो। तो ऐसा करने से आपको मिल रहा है Z1। Z1 को आप रेल्यू में पास कर रहे हो तो आपको आपका एक्टिवेशन A1 मिल रहा है। A1 को आप मैक्स पूलिंग लेयर में भेज रहे हो तो आपको जो टेंसर मिल रहा है उसको let's call P1। P1 को आप flatten कर रहे हो, आपको मिल रहा है F। F is a one D tensor. F को जब आप डॉट प्रोडक्ट कर रहे हो with W2, W2 is basically these weights और इसका बायस, तो you are getting Z2। Z2 को जब आप सिग्मॉइड में पास कर रहे हो विच इज़ इस नोड का सिग्मॉइड, तो you are getting A2। A2 ही आपका वाई हैट है और इसी से आप लॉस कैलकुलेट कर रहे हो। सो बेसिकली ये एक लॉजिकल डायग्राम हो गया हमारे CNN आर्किटेक्चर का, ठीक है। फिर मैंने एक चीज़ और की थी कि मैंने फॉरवर्ड प्रोपगेशन की सारी इक्वेशंस लिख दी थी क्योंकि इनका यूज़ होता है Backpropagation क्रिएट करने में। So you can see Z1 is the convolution of X और W1, और जो हमें मिल रहा है उसमें हम बायस ऐड कर रहे हैं। A1 कैसे मिल रहा है? A1 is ReLU operation of Z1, ठीक है। यहाँ तक आई गेस आपको समझ में आ रहा है। P1 कैसे मिल रहा है? P1 is max pool operation of A1। F कैसे मिल रहा है? F is basically reshape operation और flatten operation on P1, ठीक है। उसके बाद अगर आप आगे बढ़ो तो आपको Z2 कैसे मिल रहा है? Z2 is W2 dot product F plus B2। A2 कैसे मिल रहा है? A2 is sigmoid of Z2। और L कैसे मिल रहा है? L is 1 by m, where m is the total number of data points, I is equal to 1 से m।
Minus y I log of A two बोल लो या वाई हैट बोल लो, minus one minus y I log of one minus A two. ठीक है, ये आपके फॉरवर्ड प्रोपगेशन के इक्वेशंस हैं। ठीक है, अब हमें क्या करना है कि हमें Backpropagation अप्लाई करना है। Backpropagation अप्लाई करने में आपको करना क्या होता है कि आपको बेसिकली ग्रेडियंट डिसेंट लगाना है इन दोनों के ऊपर और इन दोनों के ऊपर। अब अगर आपने लास्ट वीडियो देखा होगा तो वहाँ पे मैंने इन दोनों वेट्स के ऊपर Backpropagation लगा लिया था, इनके ऊपर हमें लगाना है। सो बेसिकली हमें कुछ ऐसा इक्वेशन निकालना है, W one is equal to W one minus learning rate times del L by del W one. ठीक है, W one is a matrix, this thing is also a matrix. Similarly for bias the equation would be something like this. ठीक है, तो हमें बेसिकली ये दोनों डेरिवेटिव्स निकालने थे। ये सारा डिस्कशन हमने लास्ट वीडियो में भी किया था, this was kind of a revision. ठीक है, अब अगर आप देखो तो हमें del L by del W one निकालना है या del L by del B one निकालना है। तो del L by del W one का मतलब क्या हुआ कि डब्ल्यू वन में चेंजेस करने से लॉस पे क्या असर पड़ता है। तो यू कैन क्लियरली सी कि जब आप डब्ल्यू वन में चेंजेस करते हो तो उससे Z1 में चेंजेस होते हैं, जब आप Z1 में चेंजेस करते हो उससे A1 में चेंजेस होते हैं, A1 में चेंजेस होने से P1 में होता है, P1 से F में होता है, F से Z2 में होता है, Z2 से Y hat में होता है और Y hat से L में होता है। So there is this indirect chain जिसके थ्रू ये चेंजेस हो रहे हैं। तो अगर आपको इसको चेन रूल के थ्रू लिखना है तो आप इसको ऐसे लिखोगे, आप लिखोगे सबसे पहले del L by del A two, del A two by del Z two, del Z two by del F, del F by del P one, del P one by del A one and del A one by del Z one and del Z one by del W one. ठीक है, सिमिलरली अगर आप लिखना चाहो del L by del B one का तो सब कुछ सेम रहेगा, एटलीस्ट इतना सब कुछ सेम रहेगा, मैं इसको लिख देता हूँ। ठीक है, तो बेसिकली हमें क्या करना है, ये डेरिवेटिव्स कैलकुलेट करने हैं और ये डेरिवेटिव्स कैलकुलेट करने के लिए आपको ये इंडिविजुअल डेरिवेटिव्स कैलकुलेट करने पड़ेंगे। ठीक है, तो यही हमें गोइंग फॉरवर्ड करना है। अब अच्छी बात यह है कि इसमें से हमने कुछ डेरिवेटिव्स ऑलरेडी कैलकुलेट कर लिए हैं। सो अगर आपने लास्ट वीडियो देखा होगा तो हमने ये दो डेरिवेटिव्स ऑलरेडी कैलकुलेट कर रखे हैं।
ठीक है, कब कैलकुलेट किए थे हमने? जब हम इनका डेरिवेटिव निकालने गए थे डब्ल्यू टू और बी टू का, क्योंकि वहाँ भी चेन क्या बन रहा था, डब्ल्यू टू में चेंजेस करने से जेड टू में चेंज हो रहा था, जेड टू से ए टू में और फिर एल में। तो हमने del L by del A two निकाला था, del A two by del Z two निकाला था, तो ये कैलकुलेट हो रखा है। ठीक है, और एक चीज़ अच्छी ये है कि अब बस हमें इसको निकालना है, इसको निकालना है, इसको निकालना है, इसको निकालना है, क्योंकि ये ऊपर वाले सेम है। फिर हमें इसको निकालना है और फिर हमें इसको निकालना है। सो टोटल गोइंग फॉरवर्ड हमें सिक्स डेरिवेटिव्स कैलकुलेट करने हैं और जैसे ही ये सिक्स डेरिवेटिव्स निकल जाएँगे हमारा काम हो जाएगा, हमें ये दोनों डेरिवेटिव्स का फॉर्मूला मिल जाएगा। अब देखो, अगर आपने लास्ट वीडियो देखा होगा तो आपको पता होगा कि इन दोनों डेरिवेटिव्स का जो प्रोडक्ट था वो निकल के आया था ये ए टू माइनस वाई, ठीक है, where A two is the prediction, Y is the target, मतलब टारगेट लेबल। ओके, तो ये हमने निकाल लिया। Let's quickly focus on this term, del Z two by Z F क्या होगा। ठीक है, अब ट्रस्ट मी, अगर आपने सारे के सारे फॉरवर्ड प्रोपगेशन इक्वेशंस लिख रखे हैं ना, तो आपको ये सब कैलकुलेट करना बहुत ईजी हो जाएगा। आपको क्या निकालना है, Z two by Z F, and you can see आप इस इक्वेशन से बहुत ईजिली कैलकुलेट कर सकते हो। ठीक है, तो आप जैसे ही del Z two by del F निकालोगे, it would come out to be del Z two by del F would be equal to W two. W two is a matrix, ठीक है, बेसिकली uh, चार वेट्स इसके अंदर है। ठीक है, अब यहाँ पर एक चीज़ आपको पूरे टाइम ख्याल रखना है कि आप पीछे से आगे की तरफ आ रहे हो। ठीक है, तो आपको इवेंचुअली करना क्या है, हमेशा देखना है कि आपका जो शेप ऑफ द मैट्रिक्स है वो सेम है कि नहीं। जैसे कि खुद सोच के देखो, अगर मैं आपसे पूछूँ कि del Z two by del F का शेप क्या होना चाहिए, आई गेस आप समझ पा रहे हो, इसका शेप एग्जैक्टली वही होना चाहिए जो एफ का शेप है। ठीक है, और अगर आप देखो तो ये सही भी है। डब्ल्यू टू का शेप क्या होगा, डब्ल्यू टू का शेप एग्जैक्टली वही होगा जो एफ का शेप होगा, बिकॉज आप for every F you are having one W. ठीक है, तो यहाँ पर you can quickly check that कि del Z two by del F is coming out to be W two, which means दोनों का शेप, शेप जो है वो सेम है। ठीक है, तो इन अ वे हमने ये भी कैलकुलेट कर लिया, ये भी कैलकुलेट हो गया। ठीक है, अब यहाँ से चीज़ें थोड़ी इंटरेस्टिंग होती हैं, बिकॉज नेक्स्ट हमें कैलकुलेट करना है del F by del P one. अब अगर आप यहाँ पे देखो तो ये रहा वो इक्वेशन, और ये एक्चुअली flatten लेयर का इक्वेशन है। तो अब आपको क्या करना है, आपको बैक प्रोपगेशन अप्लाई करना है on top of flatten layer. But guess what, flatten layer में there are no trainable parameters.
There are no trainable parameters, तो फिर आप किसके अगेंस्ट Backpropagation लगाओगे? So the simple answer is कि जब आप flatten के ऊपर, अ, बैक प्रोपगेट करते हो तो आप एक्चुअली कुछ डिफ्रेंशिएट नहीं करते हो, आप जो सीधा ऑपरेशन है उसका ठीक उल्टा कर देते हो। इसका मतलब ये हुआ कि आप जब आगे की तरफ बढ़ रहे थे तो आपने क्या किया था, आपने पी वन को एफ वन में कन्वर्ट किया था, ठीक है। अगर आप बात करो साइज़ का तो ये सिक्स क्रॉस सिक्स था, three cross three, four cross four, यहाँ भी फोर क्रॉस फोर, फिर मैक्स पूल से टू क्रॉस टू, और ये पी वन है बाय द वे आपका, और यहाँ से ये एफ बना। सो बेसिकली आपने टू क्रॉस टू को रीशेप करके क्या बना दिया, फोर क्रॉस वन। तो आपको बस क्या करना है, जब आप उल्टा जा रहे हो तो आपके पास ये फोर क्रॉस वन है, ठीक है, ये वाली चीज़, ठीक है। आपको क्या करना है, इसको वापस टू क्रॉस टू में रीशेप कर देना है। बेसिकली आपको पी वन का जो शेप है उसमें रीशेप कर देना है। सो इन अ वे मैं क्या बोल रहा हूँ कि ये जो पूरा ऑपरेशन है ना, ये जो पूरा ऑपरेशन है, ये इसको आप सीधे सीधे लिख सकते हो dot reshape of P one, that's it. या फिर आप ऐसे लिख सकते हो reshape P one dot shape. So अभी तक अगर आप देखना चाहो तो del L by del W one जो है, तो ये वाला जो टर्म है इसके बदले और ये वाला जो टर्म है इनके प्रोडक्ट के बदले आ गया है ए टू माइनस वाई। ये वाला जो टर्म है इसके बदले आ गया है डब्लू टू। अब ये वाला जो टर्म है ना इसके बदले आ गया है सिर्फ एक रीशेप ऑपरेशन। रीशेप किस शेप में, पी वन के शेप में, ठीक है। सो बेसिकली आप ए टू का जो शेप है उससे वाई को सब्ट्रैक्ट करोगे, आपको एक मैट्रिक्स मिलेगा। जो भी आपको मिलेगा उसको आप डब्ल्यू टू से मल्टी, अ, डॉट प्रोडक्ट करोगे और जो भी आपको मिलेगा यहाँ पे उसको आप रीशेप कर दोगे पी वन के शेप में। तो अभी तक आपको ये सारा काम करना है, ठीक है। तो गाइस हमने आधा रास्ता कवर कर लिया है। हम लोग ये दोनों डेरिवेटिव्स निकालने निकले थे और हमने रियलाइज़ किया था कि इस डेरिवेटिव को निकालने के लिए आपको सेवन डेरिवेटिव्स निकालने हैं, उनमें से चार हमने अभी तक निकाले हैं। एंड यू कैन सी, uh, इन दोनों ही डेरिवेटिव्स में वो चारों डेरिवेटिव्स कॉमन है और उसका अभी तक का एक्सप्रेशन ये रहा, ठीक है। अब हम लोग फोकस करने जा रहे हैं इस वाले के ऊपर, del P one by del A one के ऊपर, बेसिकली ये स्टेप, ठीक है। सो इन अ वे आप बोल सकते हो कि now you are going to apply backpropagation on max pooling operation, ठीक है। तो अगेन काफ़ी इंटरेस्टिंग है, बट इसके पहले मैं बस आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ कि ग्रेडियंट जब पीछे फ्लो करता है Backpropagation में तो वो कैसे फ्लो करता है। सो, इस जगह पे जो ग्रेडियंट होगा ना वो होगा del L by del A two, इस जगह पे जो ग्रेडियंट होगा वो होगा del L by del Z two, इस जगह पे जो ग्रेडियंट होगा वो होगा del L by del F, इस जगह पे जो ग्रेडियंट होगा वो होगा del F del L by del P one, इस जगह पे होगा del L by del A one, इस जगह पे होगा del L by del Z one और इस जगह पे होगा del L by del W one comma del L by B one. ठीक है, सो यू कैन सी इस तरीके से पीछे हम लोग प्रोपोगेट कर रहे हैं। एक चीज़ और आपको नोटिस करना है कि यहाँ पे ये जो del L by P one आएगा इसका शेप टू बाई टू होगा। Basically it will be a matrix of four numbers जो कि हमारे एरर्स हैं। ठीक है, अब इसी को हमें पीछे प्रोपोगेट करना है। ठीक है, तो अगेन आई गेस आप एक चीज़ और समझ पा रहे होगे कि जो del L by del A one होगा ना वो फोर क्रॉस फोर होगा। ठीक है, तो अब हम लोग डिस्कस करते हैं कि मैक्स पूलिंग के ऊपर Backpropagation कैसे अप्लाई होता है। अब देखो, just like flatten max pooling में भी there are no trainable parameters, right. तो यहाँ पे भी कन्वेंशनल तरीके से Backpropagation अप्लाई नहीं होगा। आपको बेसिकली क्या करना है कि max pooling जो ऑपरेशन करता है उसका ठीक उल्टा ऑपरेशन करना है। सो समझने की कोशिश करना। हमारा जो सिनेरियो था वहाँ पे हमारे पास फोर क्रॉस फोर मैट्रिक्स के ऊपर जब आपने max pooling लगाया तो टू क्रॉस टू आया। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। मान लो हमारे पास ये एक फोर क्रॉस फोर मैट्रिक्स है, मान लो ये हमारा मैट्रिक्स है ए वन, ठीक है, दिस इज ए वन। तो इसके ऊपर जब आप max pooling लगाओगे तो आपको ये मिलेगा फोर एट ट्वेल्व सिक्सटीन, क्योंकि आप क्या कर रहे हो, हर विंडो में जो मैक्सिमम आइटम है उसको उठा के डाल दे रहे हो। ये max pooling ऑपरेशन है। ठीक है, हमें इसका ठीक उल्टा करना होता है जब हम Backpropagation करेंगे। तो एक बार मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। सो होगा क्या कि आप सोच के देखो कि हर इस विंडो में एक ही आइटम ऐसा है जो आप आगे लेके जा रहे हो, राइट। बाकी जो तीन हैं हर विंडो में इनको आप आगे प्रोपगेट नहीं कर रहे। इसका मतलब ये जो बाकी के तीन नंबर्स हैं इनका वाई हैट के प्रिडिक्शन में कोई रोल नहीं होगा, और अगर वाई हैट में कोई रोल नहीं होगा तो एल में कोई रोल नहीं होगा। सो बेसिकली मैं ये बोलना चाह रहा हूँ कि आपका ये जो ए वन है इसमें उन नंबर्स का लॉस के प्रेडिक्शन में कोई भी कंट्रीब्यूशन नहीं होगा जो अपने विंडो में मैक्सिमम नहीं है। हमें फ़र्क सिर्फ किससे पड़ता है? सिर्फ मैक्सिमम वाले से। सो हम क्या करेंगे कि जब हमारे पास ये चीज़ होगी, बेसिकली हमारे पास जब ये होगा del L by del P one, basically जब ये पूरी चीज़ होगी, इतनी पूरी चीज़ होगी, तो ये पूरी चीज़ टू क्रॉस टू होगी। हम क्या करेंगे, मान लो ये पूरी चीज़ ऐसी है, X one, X two, X three, X four, इस शेप में। हमें इससे एक मैट्रिक्स बनाना है जिसका शेप होना चाहिए फोर क्रॉस फोर। तो हम ये कैसे बनाएंगे कि हम सबसे पहले ए वन में जाके पूछेंगे कि कौन सी जगह पे मैक्सिमम वाला आइटम था। ठीक है, थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि पहले विंडो में ये मैक्सिमम था, दूसरे विंडो में ये मैक्सिमम था, तीसरे विंडो में ये मैक्सिमम था और चौथे विंडो में ये मैक्सिमम था। तो ये जो हमारे पास del L by del P one है, इससे हम del L by del A one कैसे बनाएंगे कि इस टू क्रॉस टू को हम कन्वर्ट करेंगे फोर क्रॉस फोर में, और वो कन्वर्जन इस तरीके से दिखाई देगा, zero X one zero zero, X two zero zero zero, यहाँ पे फोकस करना है आपको, zero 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 X three zero zero X four zero. ये रहा हमारा del L by del A one. ठीक है, ये था हमारा del L by del P one. हमने ए वन से पूछा कि बताओ तुम्हारा हर विंडो में मैक्सिमम वाला आइटम कहाँ पर है, और हमने इन नंबर्स को, ये जो बैक प्रोपेगेट होके आ रहे थे, उनको हमने उसी जगह पे बिठा दिया। And that is how back propagation on max pooling works. So आप क्या कर रहे हो, टू क्रॉस टू को वापस फोर क्रॉस फोर में कन्वर्ट कर रहे हो, बट जो टू क्रॉस टू में आपके एरर्स हैं उनको आप केयरफुली उन्हीं जगहों पे बिठा रहे हो जहां पर ओरिजिनल जो मैट्रिक्स था बिफोर max pooling, जहां पर मैक्सिमम वाले आइटम्स बैठे हुए थे। ठीक है, अगर ये पॉइंट आपको समझ में नहीं आ रहा, I would recommend एक बार वीडियो को पीछे करो और समझने की कोशिश करो। मैं फिर से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। हम इस जगह पे आ चुके थे, हम इस जगह पे थे, हमारे पास एक टू क्रॉस टू मैट्रिक्स था और इससे हमें एक फोर क्रॉस फोर मैट्रिक्स बनाना था। बेसिकली हमें max pooling का उल्टा काम करना था। सो हमने क्या किया, हमने ए वन से पूछा जो बिफोर max pooling operation था कि तुम्हारे कौन-कौन से आइटम्स मैक्सिमम है। हमने बस उन पोजीशंस पे X one, X two, X three और एक्स फोर को बिठा दिया और बाकी सबको ऐसे ही रहने दिया। सो बेसिकली ये जो आपका ऑपरेशन है This is in a way reverse of max pooling, जहाँ पे आप टू क्रॉस टू से फोर क्रॉस फोर क्रिएट कर रहे हो, बट सारे नंबर्स ज़ीरो हैं जो मैक्सिमम नहीं है, और जो भी मैक्सिमम है वहाँ पे आप एरर्स जो प्रोपगेट हो रहे हैं उनको आपने फिट कर दिया। सो मैथमेटिकली स्पीकिंग अगर आप इतने टर्म को del L by del P one बुलाते हो और इतने टर्म को अगर आप del L by del A one बुलाते हो तो आप लिख सकते हो मैथमेटिकली इस पूरी चीज़ को del L by del A one is equal to del L by del P one X Y if A M N is the maximum element, 0 otherwise. ठीक है, सो इतने तक का हमने डिफ्रेंसिएशन या बोल सकते हो Backpropagation हमने कैलकुलेट कर लिया। हम del L by del A one तक निकालना सीख चुके हैं। ठीक है, अब हमें क्या करना है, हमें del A one by del Z one निकालना है। एंड बाय द वे आपको इन एक्स वाई और एम एन से कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। ए और पी दोनों ही मैट्रिसेस हैं, तो उसके इंडिविजुअल आइटम्स को फेच करने के लिए हमने नोटेशन यूज़ कर लिया। प्रोग्राम करते टाइम हेल्प हो जाएगा। X Y for P and A for, M N for A. ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। अब हमें नेक्स्ट निकालना है, uh, this one, del A one by del Z one. ठीक है, सो अगर आप फॉरवर्ड प्रोपगेशन की इक्वेशंस देखो तो दिस इज़ द इक्वेशन जहाँ पे ए वन और जेड वन का रिलेशनशिप है। So Z one is a matrix by the way, you can clearly see that कि ये जेड वन है, दिस इज जेड वन, ठीक है, जो कि एक फोर क्रॉस फोर मैट्रिक्स है। इसमें सिक्सटीन आइटम्स होंगे और आपको इसके ऊपर रेल्यू लगाना, आ, रेल्यू लगाना था और बेसिकली अब आपको इसको डिफ्रेंशिएट करना है। तो आप क्या करोगे, ये निकालने के लिए बहुत सिंपल है। आप रेल्यू का डिफ्रेंसिएशन तो जानते ही हो, अगर पॉजिटिव हुआ तो डिफ्रेंसिएशन वन होगा, नेगेटिव हुआ तो डिफ्रेंसिएशन ज़ीरो होगा। तो आप सिंपली लिख सकते हो del A one by del Z one is equal to वन if Z one का एक्स वाई, जो आइटम की हम बात कर रहे हैं, वो ग्रेटर देन ज़ीरो है, ज़ीरो if Z one का एक्स वाई नेगेटिव है, दैट्स इट, ठीक है। सो बेसिकली यही आपका डिफ्रेंसिएशन हो गया, दिस इज़ द डिफ्रेंसिएशन। तो हमने यहाँ तक कर लिया गाइस। सो आपको कुछ नहीं करना है, आपको इस पूरी चीज़ में, इस पूरी चीज़ से जो रिजल्ट आएगा उसको आपको इस मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई कर देना है और आपको इस पॉइंट तक as in del L by del Z one तक का आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। मैं फिर से आपको बता रहा हूँ, del L by del Z one निकालने के लिए, इस जगह तक का अभी तक निकालने के लिए आपको यहाँ से जो मैट्रिक्स मिलेगा उसको इस मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई करना है and you would get del L by del Z one, ठीक है। अब हमारे पास बचे दो डेरिवेटिव्स, एक है del Z one by del W one और एक है del Z one by del B one, ठीक है। सो बेसिकली अब हमें क्या करना है, इन इसका डेरिवेटिव एज इन इसका डेरिवेटिव इसके साथ और इसके साथ निकालना है, ठीक है। सो इन शॉर्ट हमें convolution ऑपरेशन जो होता है इसके ऊपर Backpropagation लगाना है, ठीक है। अब unlike maxpooling and flatten, जहाँ पे एक भी ट्रेनेबल पैरामीटर नहीं था, convolution वाले में ट्रेनेबल पैरामीटर है, ठीक है। तो ये थोड़ा और इंटरेस्टिंग है, इसके ऊपर फोकस करते हैं। पहले हम लोग फोकस करेंगे बायस वाले के ऊपर और फिर हम लोग वेट वाले को निकालेंगे, क्योंकि बायस वाला निकालना थोड़ा ईजी है। गाइस हम निकालने निकले थे del L by del B one और आपको पता है कि del L by del B one है del L by del Z one multiplied by del Z one by del B one, ठीक है। Guess what, del L by del Z one हमने अभी तक मेहनत करके निकाल लिया है, सो हमें बस ये निकालना है del Z one by del B one. By the way del Z del L by del Z one ने फोर बाई फोर का मैट्रिक्स वहाँ से आया है वापस, ठीक है। अब आगे का डिस्कशन सिंपल करने के लिए हमें एक छोटा सा चेंज करना है और वो चेंज ये है कि हम थोड़ी देर के लिए अज्यूम कर लेंगे कि हमारा जो इनपुट इमेज है वो थ्री बाई थ्री का है और हमारा ये जो फिल्टर है ये टू बाई टू का है। तो I guess आप समझ पा रहे हो कि ये जो Z1 होगा वो एक्चुअली टू बाई टू का हो जाएगा और going by the same logic ये जो डेरिवेटिव वापस आएगा ये भी अब टू बाई टू का हो गया, ठीक है। छोटा कर लिया सब कुछ सो दैट मैं आपको समझा पाऊँ, बाकी सब कुछ सेम रहेगा, ठीक है। एक्स को आप इस तरीके से भी लिख सकते हो, X one one, X one two, X one three, X two one, X two two, X two three, X three one, X three two, X three three. और हमारा जो w1 है उसको आप ऐसे लिख सकते हो, W one one, W one two, W two one, W two two, ठीक है। और हमारा बी वन तो जैसे है वैसा ही है, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग सबसे पहले देखेंगे कि Z1 कैसे कैलकुलेट होगा, ठीक है। So Z one will be a matrix जिसमें Z11 होगा, Z12 होगा, Z13 होगा, सॉरी Z21 होगा और Z22 होगा, ठीक है। अब आपको पता है कि ये convolution ऑपरेशन से पूरा काम होने वाला है, तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ Z11 होगा, जब आप इस पूरे को उठा करके इतने के ऊपर कॉन्वॉल्व कराओगे, ठीक है। तो मैं एक बार सारे इक्वेशंस लिख दे रहा हूँ। So you can see guys, मैंने इन दोनों मैट्रिक्स के बीच में convolution ऑपरेशन लगा के बी वन ऐड कर दिया और मुझे इससे Z one one, Z one two, Z one two one और ज़ेड टू थ्री मिल गया, which is our Z one matrix, ठीक है। सिमिलरली ये जो मेरा मैट्रिक्स है del L by del Z one, जो इस तरफ से मुझे मिल रहा है, इस तरफ से मुझे मिल रहा है, वो कुछ ऐसा दिखाई देगा। उसमें चार वैल्यूज होंगी, Z one one, Z one two, two one, two two, ठीक है। सो मेरे पास ये मैट्रिक्स है। अब मुझे क्या करना है, उसको इस टर्म से मल्टीप्लाई करना है, del Z one by del B one से। जेड वन ये मैट्रिक्स है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, पहले इस मैट्रिक्स को डिफ्रेंशिएट करना है with respect to B one, ठीक है। और इस मैट्रिक्स का हर वैल्यू यहाँ पर है, तो ये डिफ्रेंशिएशन कैसे होगा वो देखो एक बार। सो बेसिकली हमें ये कैलकुलेट करना है और ये कैलकुलेट करने का फॉर्मूला हमारे पास है। यहाँ पे दो मैट्रिसेस हैं, Z1 ये मैट्रिक्स है और del L by del Z one ये मैट्रिक्स है, ठीक है। अब देखने वाली बात ये है कि आपका Z one one, Z one two, Z two one, Z two two सब में बी वन आता है। तो आपको क्या करना पड़ता है, इस पूरी चीज़ को एक्सपैंड करना पड़ेगा और आप इसको एक्सपैंड करके ऐसे लिखोगे, del L by del Z one one multiplied by del Z one one by del B one plus del L by del Z one two multiplied by del Z one two by del B one plus del L by del two one multiplied by del Z two one by del B one plus del L del Z two two multiplied by del Z two two by del B one. ठीक है, ये एक्सपेंशन हो जाएगा और आप इस एक्सप्रेशन को जैसे ही फाइंड आउट करोगे आपको ये मिल जाएगा। ठीक है, अब देखो del L by del Z one हमारे पास ऑलरेडी है इस मैट्रिक्स के अंदर। ठीक है, सिमिलरली ये भी उस मैट्रिक्स में है, ये भी उस मैट्रिक्स में है, ये भी उस मैट्रिक्स में। हमें बस ये वाले टर्म्स निकालने हैं, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला। ठीक है, let's focus on this term. Z one one का बी वन के साथ डिफ्रेंसिएशन निकालना है, जेड वन वन का बी वन के साथ, तो ऑटोमेटिकली ये कैंसिल हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा, ये भी हो जाएगा, ये भी हो जाएगा और इसके बदले आ जाएगा वन। ठीक है, फिर हमें जेड वन टू का बी वन के साथ निकालना है, जेड वन टू का बी वन के साथ, which will be again equal to one. फिर सिमिलरली ये भी वन, ये भी वन। सो बेसिकली ये पूरा टर्म बन जाएगा del L by del Z one one plus del L by del Z one two plus del L by del Z two two, I am sorry two one plus del L by Z two two. So basically ये जो डेरिवेटिव है it is nothing but the summation of all the values of this matrix. इसको आप इस तरीके से भी लिख सकते हो, equal to sum of del L by del Z one जो आपका मैट्रिक्स था, ये वाला जो मैट्रिक्स था। ठीक है, सो बेसिकली नटशेल में ये जो बड़ा सा सेवन डेरिवेटिव्स हम लोग निकालने निकले थे, ये वाली चीज़, तो इस पूरे एक्सप्रेशन का एंड में जो रिजल्ट आया वो ये आया, del L by del B one is nothing but अगर आप सम लगा देते हो del L by del Z one के ऊपर। So basically you just need del L by del Z one matrix, उसके सारे आइटम्स के ऊपर आप सम लगा दो, आपको ये मिल जाएगा। And obviously this thing will be a scalar just like our bias. ठीक है, सो ये तो हो गया। अब हम लोग फोकस करेंगे del L by del W one के ऊपर। तो now let's focus our energies on del L by del W one. ठीक है, del L by del W one हमें निकालना है। सारा सेट सेम है, हमारा ये जो इमेज है ये थ्री बाई थ्री है, हमारा जो डब्लू वन है वो टू बाई टू है और जेड वन जो है वो टू बाई टू, हाँ टू बाई टू ही आएगा, और del Z one, del Z by del Z one भी जो है वो टू बाई टू है, ठीक है। सो, uh, यहाँ पे देख लो, del L by del W one होगा del L by del Z one multiplied by del Z one by del W one, ठीक है। अब एक दो चीज़ यहाँ पे देखने लायक है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो चीज़ है ये आपका convolution ऑपरेशन का रिजल्ट है, ये एक्स है, ये w1 है। तो जब आप कॉन्वॉल्व करोगे और यहाँ पे प्लस बी वन होगा तो ये हमारे पास आएगा, ठीक है। अब एक दो चीज़ें आपको यहाँ पे देखने लायक ये है कि first of all del L by del W one जो होगा वो एक्चुअली एक मैट्रिक्स होगा जिसमें चार वैल्यूज होंगी, like this. Similarly del L by del Z one है जो ये वाली चीज़ है, ये भी एक मैट्रिक्स है जिसमें चार वैल्यूज़ होंगी, del L by del Z one one, del L by del Z one two, del L by del Z two one, del L by del Z two two, ठीक है। तो जब आप ये वाला डिफ्रेंसिएशन करने जाओगे तो यहाँ पर भी एक्सपेंशन होगा। एक्सपेंशन कैसे होगा कि ये टर्म निकालने के लिए आप ये सारे इंडिविजुअल टर्म्स अलग-अलग निकालोगे। क्यों निकालोगे मैं आपको थोड़ी देर में बताता हूँ। जैसे कि del L by del W one कैसे निकालोगे, ये वाला कैसे निकालोगे, इसका वैल्यू होगा del L by del Z one one multiplied by del Z one one by del W one one plus del L del Z one two multiplied by del L, I am sorry, del Z one two divided by del W one one plus del L del W two one multiplied by del W one one plus del L by del Z two two multiplied by del Z two two del W one one. ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि अगर आप यहाँ पे फोकस करो तो यू वुड सी कि जो w1 है, जो w1 है वो Z1 में भी यूज़ हो रहा है, वो Z2 में भी यूज़ हो रहा है, Z21 में भी यूज़ हो रहा है और Z22 में भी यूज़ हो रहा है। तो ये सेम काम आपको चार बार करना पड़ेगा। मैं लिख देता हूँ, this will be equal to.
सो यू कैन सी ये रहा आपका चारों का चारों डेरिवेटिव्स, ठीक है। अब अच्छी बात क्या है कि हमारे पास ये वाले सारे टर्म्स हैं, ये वाले सारे टर्म्स हमारे पास हैं। थोड़ा कंफ्यूजिंग है, आप लोग एक बार वीडियो पॉज करके समझ लेना। ये वाले टर्म्स कहाँ से आ रहे हैं? इस वाले मेट, सॉरी, इस वाले मैट्रिक्स से हमें ये सारे टर्म्स मिल जा रहे हैं। हमें बस ये वाले टर्म्स निकालने हैं, ये वाले, ये सारे टर्म्स हमें कैलकुलेट करने हैं। और ये सारे टर्म्स कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास ये वाले इक्वेशंस हैं, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पे देखो, मैं सबसे पहले क्या करता हूँ, मैं सबसे पहले ये वाला निकालने की कोशिश करता हूँ। So del L by del W one one क्या हो जाएगा, del L by, in fact let's use the white marker, del L by del Z one one multiplied by, हमें ये निकालना है, del Z one one by del W one one क्या होगा। यहाँ से फर्स्ट वाला इक्वेशन देखो, यू कैन क्लियरली सी यहाँ पे आ जाएगा multiplied by X one one plus del L Z one two multiplied by, अब हमें निकालना है ये वाला, तो इसके लिए आप सेकंड वाला इक्वेशन देखो, यहाँ पे आ जाएगा X one two plus del L by del Z two one, अब हमें ये निकालना है और ये हमें थर्ड वाले इक्वेशन से मिल जाएगा, multiplied by X two one plus del L by del Z two two, और गोइंग बाय द पैटर्न यहाँ पे ये आ जाना चाहिए। तो हमने ये वाली चीज़ निकाल ली, ठीक है। अब मैं सिमिलरली ये, ये और ये निकालूंगा। सो ये रहे गाइज हमारे सारे के सारे चारों derivatives, and you can see बहुत ही कॉम्प्लेक्स है, but this is the beauty of mathematics right here. आपको ध्यान देना है कि अगर आप चाहो तो इस पूरी चीज़ को सिंप्लीफाई करके लिख सकते हो। आपका हिंट ये है कि ये देखो, ये रहा एक्स मैट्रिक्स और ये रहा del L by del Z one matrix. Can you find out a pattern? The pattern is this कि ये जो del L by del W one है, बेसिकली ये जो मैट्रिक्स हम निकाल रहे हैं, it is nothing but the convolution operation of X matrix and del L by del Z1 matrix. सोच के देखो आप क्या कर रहे हो, आप इतने को उठा रहे हो और इतने इतने के विंडो में कॉन्वॉल्व कर रहे हो। ये देखो del L Z one one X one one से मल्टीप्लाई हो रहा है, ये इससे मल्टीप्लाई हो रहा है, ये इससे मल्टीप्लाई हो रहा है, ये इससे मल्टीप्लाई हो रहा है, फिर विंडो मूव कर जा रहा है, विंडो यहाँ पे आ जा रहा है। अब ये इससे मल्टीप्लाई हो रहा है, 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 और फिर विंडो मूव कर जा रहा है, ठीक है, और फिर विंडो इधर मूव कर जा रहा है। सो बेसिकली ये जो पूरा का पूरा डेरिवेटिव है w1 के रिस्पेक्ट में, it is nothing but convolution of the input with the loss जो आपको यहाँ तक मिल रहा था, इस जगह तक। तो ये जो हम इतनी बड़ी सी चीज़ निकालने निकले थे, ये जो इतनी बड़ी सी चीज़ हम निकालने निकले थे, this is nothing but the convolution operation of your input x with del L by del Z1. यहाँ तक का जो डेरिवेटिव है इसको उठाया, x के साथ कॉन्वॉल्व कर दिया, आपको ये वाला डेरिवेटिव मिल गया, ठीक है। तो गाइज आई होप आपको समझ में आ गया। इस पूरे आर्किटेक्चर में del L by del W one is nothing but convolution of your input with del L by del Z one and del L by del B1 is nothing but summation of the matrix del L by del Z1. और ये रहा गाइज आपका result. And that is how back propagation is performed on CNNs. So that's it for the video guys. I hope मैं आपको समझा पाया कि Backpropagation CNN में कैसे काम करता है। I know the maths was difficult, but ऐसा भी नहीं है कि आप समझ नहीं सकते। एक या दो बार वीडियो देखने पे आपको डेफिनेटली समझ में आ जाना चाहिए। और अगर आपने कॉपी पेन ले करके सब कुछ साथ में लिखा होगा तो फिर मुझे लगता है कि कोई परेशानी नहीं हुई होगी। और अगर आपको कोई परेशानी हुई है तो आप कमेंट्स में उसको लिखो, I try to, uh, answer your queries, ठीक है। वीडियो अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करना, बहुत मेहनत लगी है इस वीडियो में। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।